देखा गया है कि लोगों की कुंडली में ये बताया जाता है कि आपके पूजा करने के योग नहीं है, जबकि कहते हैं कि जितनी पूजा करोगे उतने आपके कर्म अच्छे होंगे, आपकी सारी चीज़ें अच्छी होंगी, ग्रह अच्छे होंगे। भगवान को मानना, क्योंकि भगवान ही हमारी साँसें चला रहा है। मगर अब एक तरफ ये भी देखा गया है कि इतनी पूजा करने के बाद भी चीज़ें ठीक नहीं हैं, और वहीं दूसरी तरफ अगर कोई इंसान किसी संत या किसी गुरु का नाम ले लें, वो पाठ देते हैं। अब गुरु का मानना है कि पाठ को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि अगर छोड़ा तब भी दरिद्रता आती है, प्रॉब्लम्स और बढ़ जाती हैं, क्योंकि वो गुरु का दिया हुआ पाठ है, क्योंकि गुरु एक माध्यम है भगवान से जुड़ने का, क्योंकि गुरु को कभी नाराज़ नहीं करना चाहिए। तो इस चीज़ में क्या लोगों को मानना चाहिए कि पूजा पाठ सही है या गलत है, या क्या करना चाहिए?
सबसे पहले जो तुमने सवाल किया, क्या तुम अपनी किसी चिड़चिड़ी बहन को
जी।
कुछ प्रैक्टिकल करके दिखा करके कोई ऑर्डर लेने भेजोगी किसी भी बिजनेस का?
नहीं।
तुम्हें पता है ये बीच में ही हार मान जाएगी, गुस्से में आ जाएगी और ये काम खराब कर देगी।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
मानती हो?
हाँ जी।
ठीक इसी प्रकार से पूजा पाठ का जो सही तरीका है,
जी।
जो लोग फोकस कर सकते हैं कि भाई आत्मा की शुद्धि, आत्मा की शांति, कंसंट्रेशन बनाने के लिए पूजा पाठ बना है, हम गलत काम ना करें इसके लिए पूजा पाठ बना है। और ये बहुत लंबे लंबे पूजा पाठ नहीं करते, बड़ी मुश्किल दो मिनट की पूजा करते हैं और परमात्मा से एक तरह का आशीर्वाद मांग के कि हमारे साथ एक साया रहे, ये निकल जाते हैं अपने काम करने और उनके अंदर कामयाब होके आते हैं।
जी। जी।
ठीक है, लेकिन एक गुस्सा, चिड़चिड़ेपन वाला इंसान, उसको ना दुनियादारी नहीं समझ आती।
बिल्कुल।
वो जिस तरफ लगता है बस उसे करता जाता है। कई लोगों को होता है ना कि बाल की खाल उतारना, रिपीटेशन करना।
जी बिल्कुल।
तुम देखो ये लोग बड़ी लंबी लंबी पूजाएँ करते हैं,
हम्म।
समझे? किसी भी चीज के पीछे पड़ते पड़ ही जाते हैं, दुनियादारी के अंदर भी और पूजा के भी,
हम्म।
समझे? तो इन लोगों को इस तरीके से समझाया जाता है ज्योतिष के अंदर कि भाई ज्यादा पूजा पाठ ना करो, क्योंकि तुम जीना है जब तक तब तक तो काम करना पड़ेगा, काम नहीं करोगे तो कुछ भी उपजा नहीं सकते, कुछ भी कमा नहीं सकते, और अगर उपज और कमाई ना हुई तो परिवार कैसे चलाओगे, अपना जीवन कैसे चलाओगे। अब तुम जितनी मर्जी पूजा पाठ कर लो, परमात्मा ने सोने की गिन्नियां आके तुम्हारी जेब में नहीं डालनी।
जी।
समझ गए? आपके मन की शांति ही आपको शांति से काम करने की प्रेरणा देकर के दुनियादारी के अंदर काम करके तभी कुछ ना कुछ पैदा करवाएगी, है ना?
जी।
तो जिन लोगों के अंदर अपनी बुद्धि को संभालने का गुण नहीं होता, उनको एस्ट्रोलॉजी पूजा करने से मना करती है।
बिल्कुल। जी।
दूसरी बात,
जी।
जिन लोगों की तामसिक वस्तुएं या गलत काम के अंदर बुद्धि चलती है, जैसे कई लोग जुए खाने खोल के बैठे हैं, कोई शराब के अड्डे खोल के बैठे हुए हैं, और कोई लोग सेटिंगें करके उससे पैसा कमा रहे हैं, सारी दुनिया में हो रही है। ये लोग जब पूजा पाठ में उतर करके धर्म कर्म के अंदर उतरने लगते हैं तो इनको अपने काम पे शर्म आने लगती है। अब और कोई सीखा नहीं हुआ इसने, और जो सीखा हुआ है उसके ऊपर शर्म आने लगी, पछतावा होने लगा। अब ये आदमी भी पूजा पाठ में उतर जाएगा फिर तो भूखो ही मरेगा ना,
बिल्कुल।
क्योंकि दूसरा काम नहीं आता,
जी।
समझिए ना। तो इसलिए जिनकी कुंडली में ऐसा योग होता है कि इसने तो खराब कामों से ही कमाना है, उनको भी पूजा पाठ मना है, और जो अपनी बुद्धि को संभाल नहीं सकता उसको पूजा पाठ भी मना है, क्योंकि ऐसे लोग एक मजदूर टाइप होते हैं कि जिस काम के ऊपर लगा दो बस वही करना जानते हैं, समझ ना। तो उनको पूजा पाठ पे लगा दिया, वो सारी जिंदगी पूजा पाठ करते रह जाएंगे, जिंदगी के जरूरी काम छोड़ देंगे। इसीलिए पूजा पाठ करने से मना किया जाता है। और इसके पीछे 100% साइंटिफिक लॉजिक है कि इसकी बुद्धि कितनी है, इसको करने देना है कि नहीं करने देना। ये 2 मिनट की पूजा करके परमात्मा से आशीर्वाद लेके अपना काम करने भाग जाएगा कि नहीं भागेगा, और जो सिर्फ पूजा ही करता रह जाएगा उसको पूजा पाठ करने से मना किया जाता है। ये तो है पहला जवाब। दूसरा जवाब, बेटा एक बहुत ही अच्छा एस्ट्रोलॉजर ही गुरु बनने के काबिल होता है, और बेमतलब की मन घड़ंत कहीं से भी कहानियां उठा करके प्रवचन देने वाला बेटा वो गुरु नहीं हो सकता, वो गुरु नहीं हो सकता। जो गुरु अपने चेले को पर्सनली गाइडेंस दे करके ये ना समझा सके कि तुझे कब क्या करना है, कौन सी सिचुएशन के अंदर क्या मानसिकता रखनी है, क्या कर्म करना है, बेटा वो गुरु नहीं हो सकता। अगर कोई आपको सिर्फ पूजा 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 और मेरा नामदान लेकर के जाओ और दिन के अंदर सुबह इतने बजे करना है और शाम को इतने बजे करना है और इतने घंटे करना है, बेटा वो तो गुलाम बना लेते हैं। और आपकी जिंदगी का अच्छा बुरा कौन तो लेगा? फिर वो कहते हैं कि नहीं तो परमात्मा रुष्ट हो जाएगा। अरे परमात्मा तो तब भी रुष्ट हो गया कि जब आपने सही समय के ऊपर सही काम करके अपना और अपने परिवार का पालन पोषण नहीं किया।
तब परमात्मा क्या रोशनी होगा।
बिल्कुल।
तो उनको नाम दान सोच समझ के देना चाहिए, उस काबिल इंसान को देना चाहिए जो अपने आप को भी संभाल सके और नाम दान के समय को भी संभाल सके। और जिस दिन जरूरी हो नामदान के मंत्र बोलने की बजाय वो उस वक्त अपने जरूरी काम पे जा सके। लेकिन अगर ऐसे लोगों को नामदान दे दिया कि जो जिद पे अड़ जाएंगे कि कोई मरता है तो मर जाए, लेकिन ये तो मेरी पूजा का समय है, मैं नहीं छोड़ूंगा, बेटा ऐसी समझ वालों को नामदान दे करके बेटा घर में पंगे और कलेश डालने वाली ही बात है और कुछ नहीं हो सकता। तो इसीलिए इन गुरुओं को भी पहले एस्ट्रोलॉजी के किसी भी हिसाब से अपने चेलों को ये तोलना चाहिए कि किसको नामदान देना है और नामदान दे के इनका जीवन संवारना है या इनके घर के अंदर कलेश डालना है। समझे? ये उन गुरुओं को समझ चाहिए।